हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका RAO TECHNICAL CLASSES के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। साथियों, हम जो पढ़ेंगे अब स्टार्ट कर रहे हैं टेक्निकल थ्योरी के बेसिक पॉइंट। आप लोगों ने किसी भी कोचिंग से कोचिंग की होगी, लेकिन आप 60% सिलेबस ही वहां पढ़ पाते हो। पूरा जो 40% बचा हुआ सिलेबस है वो आप बिल्कुल नहीं पढ़ते हो, और उसमें से 40% क्वेश्चन आते हैं जिससे आपका सिलेक्शन रुक जाता है। जैसे कि किस तरीके के चैप्टर हैं, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है, आपके टूल्स एंड इक्विपमेंट हैं, और आपका वाइंडिंग हो गया, इल्यूमिनेशन हो गया, इल्यूमिनेशन वाला चैप्टर जो कि, और उसके बाद में कौन सा हो गया, जैसे कि आपकी केबल्स हो गई किस तरीके से डाली जाती है। इस तरीके के जो छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, अर्थिंग हो गया, ये टॉपिक कोचिंगों में अक्सर पढ़ाए नहीं जाते हैं, क्योंकि ये पढ़ाने लायक भी नहीं है, खुद पढ़ने लायक है। और हम क्या करते हैं, जो कोचिंग में पढ़ा दिया उसी से ही गुजारा करने की सोचते हैं। साथियों, इस तरीके का आप यदि साइकोलॉजी रख के चलोगे आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। हम, अ, लगातार जितने भी ये टॉपिक्स हैं आपके, उनके क्वेश्चन सोल्व किया करेंगे लगभग, क्योंकि नवोदय के अंदर किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं मैं आपको हर वीडियो के अंदर हर चैप्टर में, ज़्यादा नहीं, इसके पहला और दूसरा चैप्टर है इनके मैं क्वेश्चन पूरे करवा दूंगा, लेकिन हम धीरे-धीरे जैसे जो चैप्टर होंगे उनके न्यूमेरिकल्स करेंगे। जितने भी न्यूमेरिकल्स बन रहे हैं वो सारे हम न्यूमेरिकल्स इन सेशन में करने वाले हैं। तो लगातार हमारे साथ बने रहना, सभी क्वेश्चंस को इजी वे में सोल्व करना, ठीक है। तो चलिए आज का मोटिवेशनल कोट, रक्त बहाकर श्रृंगार करूं, खामोश यहाँ तलवार नहीं, हम वंशज हैं उस राणा के, हार तो हमें कति स्वीकार नहीं। अड़े रहो साथियों, क्योंकि जब तक आप अड़े रहोगे तब तक आपके सिलेक्शन सुनिश्चित होने के कगार पे हो जाएगा। चलिए आज का अपना चैप्टर है विद्युत सुरक्षा एवं स्वास्थ्य, यानी कि सेफ्टी एंड हेल्थ के बारे में जितने क्वेश्चन हैं किस टाइप्स के, हम उसके बारे में पहले थोड़ा डिस्कस करेंगे, उसके बाद उसके क्वेश्चन करेंगे कि नवोदय के अंदर किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। देखिए, सबसे पहला जो अपना है वो है सुरक्षा चिन्ह, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अब वो क्वेश्चन किस तरीके का बनता है वो देखते हैं। देखिए, आपको कुछ चीजें याद होनी चाहिए। पहला, कितने टाइप के सुरक्षा चिन्ह होते हैं? दो, तीन और चार टाइप के। कौन कौन से? निषेधात्मक, अनिवार्य और चेतावनी, साथ में सूचनात्मक। ये चार तरीके के आपके सिंबल होते हैं, साइन होते हैं, जो कि आपके कहीं पे भी आप जाओगे, चाहे रोड पे चल रहे हो या आप, आप हॉस्पिटल जा रहे हो या किसी वर्कशॉप में जा रहे हो या किसी कंपनी में जा रहे हो, आपको ये चार टाइप के आपको डायरेक्शन बताएंगे या आपको प्रोटेक्ट के लिए लगाए जाते हैं। ठीक है, सबसे पहला है आपका निषेधात्मक। निषेधात्मक आपको दिख रहा होगा किस तरीके का है, गोल सर्कल के अंदर है, रेड कलर का जो इसका बाउंड्री होगा वो आपका रेड कलर का होगा और बीच में एक क्रॉस होगा। आपसे पूछा जाएगा इसमें से कि इसका पृष्ठभूमि किस तरह, पृष्ठभूमि किस तरीके की है, किसकी? निषेधात्मक की व्हाइट कलर की होगी। किस कलर की होगी? व्हाइट कलर की होगी। इसके ऊपर जो ये साइन बना हुआ है, जैसे कि ये स्मोक का बना हुआ है, ये किस तरीके का होगा? ब्लैक कलर का होगा। और ये बाउंड्री किस कलर की होगी? आपकी रेड कलर की होगी। ठीक है, देखिए पहला यहाँ देखिए, ये क्वेश्चन आए हुए हैं बेटा। निषेधात्मक चिन्ह का वृत्तीय आकृति होती है और वृत्तीय चिन्ह होता है, यानी कि दोनों को सेम ही है। उसके बाद इसका बॉर्डर कैसा होगा? लाल होगा। और पृष्ठभूमि कैसी होगी? सफेद होगी। लेकिन इसका जो संकेत है जो ये दिखा रहा है वो किस तरीके का होगा? ब्लैक रंग का होगा। मैंने क्या बताया इसके अंदर यही चीजें बताई है। देन अगला चलो, जो अनिवार्य है, आवश्यक है, वो किस तरीके का होगा? आपका सर्कल के अंदर तो होगा लेकिन वो फुलफिल होगा, इसके अंदर फुलफिल नहीं होगा, लेकिन इसके अंदर आपको फुल कलर भरा हुआ मिलेगा। किस कलर का? ब्लैक, ओ सॉरी नीले कलर का। ठीक है, किस तरीके का? नीले कलर का। और जो आकृति बनी होगी वो सफेद कलर की बनी होगी। ये किस तरीके का है? नीला, और इसके ऊपर आकृति कैसी है? सफेद। ठीक है, अब देखिए आपको सकारात्मक जो है इसका नाम है दूसरा, आवश्यक चिन्ह भी है। इसकी आकृति कैसी होगी? वृत्तीय होगी या गोल बोल सकते हो आप। गोल वैसे दूसरा होता है, वृत्तीय टू डी के अंदर आता है। ठीक है, इसका जो बॉर्डर है वो है नहीं, नीले रंग की पृष्ठभूमि होगी आपका और इसके ऊपर सफेद रंग का डायग्राम बना होगा। ठीक है, जैसे कि ये कार्य आपको करना ही है, वेयर योर सीट बेल्ट, इस तरीके के। ठीक है, देन इसके बाद में आता है चेतावनी। अब देखिए पहला ये कैसा होगा? त्रिभुजाकार होगा। आकृति कैसी होगी? त्रिभुजाकार होगी। दूसरा इसका जो पृष्ठ है वो किस तरीके का होगा? पीला होगा। इसके ऊपर आकृति किस तरीके की बनेगी? काली या ब्लैक। ठीक है, समझ आ जाएगा। अगला है आपका सूचनात्मक। सूचनात्मक के अंदर क्या होगा? पृष्ठभूमि किस तरीके की है? हरे रंग की।
ये साथियों आपको दो टाइप के बनेंगे, एक हरे रंग की पृष्ठभूमि और एक मिलेगी आपको सफेद। अगर आपके सफेद पृष्ठभूमि है तो लाल कलर से बना होगा आपका इसके ऊपर साइन, और हरे रंग की है तो सफेद रंग से बना होगा। ध्यान रह जाएगा। आपने मेडिकल स्टोर पे देखा होगा प्लस लिखा हुआ, ठीक है, प्लस लिखा हुआ होगा, वो कैसा है, लाल है, लेकिन उसका पृष्ठ कैसा है, हरे रंग का। आपने एग्जिट देखा होगा, एग्जिट कई बार क्या होता है आपको एग्जिट हरे रंग का, आप जितने भी रोड के ऊपर जाओगे आपको ग्रीन कलर के बोर्ड मिलेंगे कि आपको दाहिने मुड़ना है या बाहिने मुड़ना है। जयपुर 50 किलोमीटर, दिल्ली 70 किलोमीटर, इस तरीके के डायरेक्शन मिलेंगे। अब वो क्या कह रहा है, आपको सूचना दे रहा है कि दिल्ली इतनी दूर है। अब वो आपको ना तो ये कह रहा है कि आप इधर जाओ, ना ये कह रहा है कि आप मत जाओ, आपकी मर्जी है, वो केवल आपको सूचना देने का काम कर रहा है। अनिवार्य का मतलब, इसका मतलब क्या है कि चेतावनी दे रहा है कि यहाँ पे करंट है, यहाँ एक्सीडेंट है, यहाँ रोड टूटी हुई है, ये ये अनिवार्य है कि ये चीज आपके पास में होनी चाहिए। मास्क लगाओ अपना, आंखों की प्रोटेक्शन करो, हाथों की प्रोटेक्शन करो, इस तरीके की। और निषेधात्मक कि ये कार्य बिल्कुल नहीं करना है। चलिए आगे देखते हैं। इसी के अंदर आपको क्या मिलेगा, आग बुझाने के यंत्र और या आग बुझाने के टाइप्स, आग कितने प्रकार की होती है, ये सारा दिया गया है। देखिए type A, B, C, D, E और एफ, आपके पास छह टाइप की आग होंगी। वो किस किस तरीके की है, उनके अंदर क्या क्या आया है, ये कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं एग्जाम्स में, हमने उसी में से इसकी वो बनाई है, ठीक है। जैसे कि ए टाइप क्या है, उसके अंदर लकड़ी, जूट, कागज, कपास, ठीक है। इसके अंदर आप जल रासायनिक यंत्र या आप कह सकते हो ड्राई पाउडर, ड्राई पाउडर भी आ सकता है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद में बी टाइप में है पेट्रोल, डीजल, केरोसिन। उसके बाद कौन सा है, अग्निशमन, झाग युक्त अग्निशमन। इनका कलर भी दिया गया है, यहाँ देखिए ये कैसा कलर होगा, लाल रंग का होगा, क्रीम कलर का होगा, ठीक है। अगला देखिए सी क्लास के अंदर विद्युत, जैसे कि विद्युत से कोई आग लग गई, मान लो आपके घर में कपड़े पड़े हैं और इलेक्ट्रिक स्पार्किंग से उस कपड़े में आग लग गई, वो कपड़े में लगी हुई आग, केबल्स में लगी हुई आग कौन सी कहलाएगी आपकी सी क्लास में, गैस, एलपीजी और सीएनजी। इसके अंदर हेलोन सीटीसी टाइप का आपका अग्निशमन यंत्र होगा, जिसके अंदर सीटीसी टाइप में क्या क्या आएगा आप में, कार्बन डाइऑक्साइड, CCl4।
कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया, और B F C bromo fluoro chlorocarbon, ठीक है। ये आपका तीन टाइप के कौन से में आते हैं, हेलोन टाइप में, जो कि ग्रुप सी यानी कि सी क्लास की जो आग है वो बुझाने के काम आएगी, जिसका कैसा रंग होगा, ब्लैक होगा। डी है धात्विक, जो आपका सोना, चांदी, कॉपर। और भी अगर आप इसको याद करना चाहो, देखना ठोस, द्रव, गैस और विस्फोटक। विस्फोटक, विस्फोटक से आप किस चीज को याद रखोगे, सोडियम। सोडियम आपको देखने को मिला होगा कि उसके अंदर पानी के आग, उसके आग पकड़ लेता है पानी या नमी के संपर्क में आने से, ठीक है। तो वो विस्फोटक सामग्री है कौन सी, धातु जितनी है वो सारी इसमें आ जाएगी। मैंने याद करने की एक ट्रिक बताई आपको। उसके अंदर क्या होगा, आपका शुष्क पाउडर प्रयोग में किया जाएगा। अब आता है क्लास ई। इसके अंदर धात्विक मशीन, धात्विक उपकरण तथा विद्युत वायरिंग के अंदर जितने भी हैं वो सारी कौन में आएंगी, ई के अंदर दिया गया है, जिसके अंदर वही है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, सीटीसी या शुष्क रेत आप प्रयोग में कर सकते हो इसमें आग बुझाने के लिए। अब आता है क्लास एफ, यानी कि जो किचन में तेल है उसके अंदर यदि आग लग गई तो आप गीला पाउडर आप उसके अंदर डाल सकते हो, ठीक है। देन इसके बाद में देखो ये कलर के हिसाब से आपको पूछ सकता है, आए हुए क्वेश्चन है किस तरीके का, जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड, या आप सीधा सीधा इसको बोल सकते हो कि हेलोन टाइप का जो आपका अग्निशमन यंत्र है उसका कलर किस तरीके का होगा, तो किस तरीके का होगा आपका ब्लैक कलर होगा। पानी वाले का क्या होगा, रेड होगा, फोम टाइप क्रीम कलर का होगा और ड्राई पाउडर ब्लू रंग का होगा। जिसके ऊपर अगर ये नहीं भी है तो ये पट्टियां होंगी आपके, इसके ऊपर एक लेबल लगाया जाता है, वो लेबल आपका बताता है कि ये किस तरीके का है, ठीक है। आगे चलिए, एक आपको दे रखा है कि अग्निशमन यंत्र का प्रयोग की विधि, तो ये पास होती है, क्या पास, PASS, यानी कि इसका पिन निकालना, उसके बाद एम लगाना, उसके बाद स्क्वायर दबाना और स्वैप यानी कि उसको घुमाना। किस तरीके से कि पिन उसकी निकाली, एम लगाया और लीवर दबाया, ठीक है, लीवर दबाया और उसको पाइप को घुमाया, ये नहीं कि सिलेंडर घुमाया पाइप एक जगह, इस तरीके से नहीं होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है सुरक्षा उपकरण। आपके पास में हाथों के दस्ताने होंगे, हेलमेट होगा, Safety बेल्ट, इंसुलेटेड जूते और इंसुलेटेड औजार। ये किस पदार्थ के बने होते हैं, देखिए दस्ताने रबड़ के होंगे, हेलमेट प्लास्टिक का होगा, सीट बेल्ट आपकी।
सॉरी Safety बेल्ट किसकी, नाइलॉन की बनी होगी। और इंसुलेटेड जूते जो होंगे वो मोटे रबड़ वाले, ताकि करंट ना लगे, और उसके ऊपर एक प्लेट लगी होती है ताकि कोई मेटल गिर जाए तो वो आपके पैरों को बचा ले। और औजार किसके होंगे, पीवीसी के बने होंगे। अब आता है आपका प्राथमिक उपचार, ठीक है। प्राथमिक उपचार में आपके पास चार विधियां होंगी। किसकी, यदि आप कोई झटका लग गया बिजली का या बेहोशी की हालत में आ रहा है तो उसको सांस लेने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि संकुचन कर देता है। जो करंट है वो मांसपेशियों में संकुचन पैदा करता है। संकुचन पैदा करने के बाद में उसको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, तो हम उसको बाहरी किसी सोर्स के द्वारा, जैसे कि अपने छाती प्रेस कर दी या उसके हाथों को ऊपर नीचे किया, यानी कि मूवमेंट करेगी बॉडी, तो उसके अंदर उनकी जो वेन्स है उनके अंदर ब्लड फ्लो होगा या आपके जो पंप करेगा हार्ट, ठीक है। फुफ्फुस में हवा भरनी है आपके, जो आपके फुफ्फुस होते हैं ना, यानी कि फेफड़े, उनको दबाया जाता है ताकि आपके हवा भरे और ब्लड पंप आराम से काम करे। मुंह में सांस भरी जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ विधियां हैं, हम उनको देखते हैं। देखिए सबसे पहले है सिल्वेटर विधि। सिल्वेटर विधि में क्या है कि इंसान के यदि छाती के ऊपर छाले हो जाते हैं तो उसको सीधा लिटाया जाता है। सिल्वेटर यानी कि सीधा, ठीक है, जैसे इंसान सोता है नॉर्मली उस तरीके से लिटा के। और अब इसके अंदर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, इसको लिटाया जाता है सीधा, यानी कि पीठ के बल लिटाया जाता है। अब अगर छाती पे है, हम सीधे लेटेंगे तो पीठ के बल लेटेगा, तो इसके जब सीने पे छाले हो जाते हैं, चोट लग जाती है, तब ये प्रयोग में की जाती है। दूसरा है सैफर विधि। सैफर के अंदर क्या होगा कि आपको छाती के बल लिटा दिया जाएगा, यानी कि आपकी जब पीठ के ऊपर छाले हो जाते हैं तो आपको पीठ के बल लिटाया जाता है, ठीक है। आगे है मुंह से मुंह में हवा भरना। ये सबसे आसान तरीका होता है, कुछ नहीं करना, मुंह को साफ किया और कपड़ा लगाया और उसके अंदर सांस दे दो, ठीक है। पीठ के नीचे तकिया लगाकर लिटा दिया जाता है और उसके बाद में उसके श्वास लेने में कठिनाई होती है तो उसको सांस दे दिया जाता है। ये आए हुए क्वेश्चन है। देखिए एएलपी अजमेर के अंदर 2004 में आया हुआ है, ये यूपीपीसीएल 2016 के अंदर आया हुआ है। ऐसे जो आए हुए क्वेश्चन है मैं वही आपको करवा रहा हूँ। चलिए, जो अपने नवोदय के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पिछली बार कहाँ से पूछे गए थे, यहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं कि मानव शरीर के बीच में धारा के क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं या उसके प्रतिरोध। अब धारा का प्रभाव प्रतिरोध से ही इनडायरेक्टली संपर्क में वो डिपेंड करता है। तो देखिए हम इसके बारे में जितना है सारे क्वेश्चन देख लेंगे।
पहला है आपका कि इस इंसान के शरीर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो कितना करंट है, वो है एक मिली एम्पियर से कम होगा तो उसको कोई पता नहीं चलेगा, उसको महसूस भी नहीं होगा। देन उसके बाद में यानी बिना क्षति की बात करें तो बिना क्षति में जी एक से दस आ जाए, एक से पंद्रह आ जाए तो आपको कर देना है, ठीक है। उसके बाद में दर्दनाक झटका 10 एम्पियर से ज़्यादा के अंदर आपको लगना महसूस हो जाएगा। देन उसके बाद में ये देखिए अगला क्वेश्चन किसके अंदर आ गया, 2018 एएलपी के अंदर आया है कि बिना क्षति के सहन करने वाली अधिकतम धारा कितनी है, 15 मिली एम्पियर, ठीक है। उसके बाद श्वसन में समस्या कब आने लगेगी, 20 से 30 मिली एम्पियर, ठीक है, करंट के बाद। अब आता है फ्रीजिंग धारा, ऐसी करंट जिसके अंदर आपकी जो मांसपेशियां हैं उनके अंदर संकोचन पैदा हो जाता है, वो करंट कितनी है, 10 से 40 मिली एम्पियर। भाई किसी के शरीर में दम है वो झटका झेल सकता है 40 एम्पियर तक, मिली एम्पियर तक तो वो झेल सकता है। एक बंदा ऐसा है जो करंट नहीं झेल सकता, उसके अंदर पहले ही संकोचन आ गया होता तो 20 मिली एम्पियर के ऊपर भी आ जाता है। इसलिए इनका फिक्स नहीं रखे, वेरिएशन में रखा गया है, ठीक है, जो कि डीएमआरसी 2020 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। अगला है गंभीर मांसपेशियां संकोचन उत्पन्न हो जाएगा, अगर आपके मांसपेशियों में गंभीर हो जाए वो कितना होगा आपका, 20 से 50 मिली एम्पियर, ठीक है। देन आगे श्वास में रुकावट या धड़कन बंद या मृत्यु संभव है कितने पे, 50 मिली एम्पियर से अधिक, और शरीर जलकर राख हो जाएगा 200 मिली एम्पियर से अधिक के अंदर। ये सारे आपके क्वेश्चन आए हुए हैं बेटा, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं आपके मानव शरीर के प्रतिरोधों के बारे में। देखिए गीली त्वचा या फटी हुई त्वचा का प्रतिरोध कितना होगा, 500 से 1000 ओम, और स्वस्थ जो मानुष होगा उसके स्वस्थ मनुष्य के शरीर का प्रतिरोध है तो 1000 ओम या 1 किलो ओम, ठीक है। ये आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद त्वचा सहित आंतरिक प्रतिरोध कितना है, 500 से 3000 ओम। शुष्क त्वचा का 1 मेगा ओम या जितना यदि आपको अधिक दिया जाए आप वो बोलोगे। देन उसके बाद में मैं और बता देता हूं आपके इसके अंदर ही आया था कि दोनों कानों के बीच का प्रतिरोध कितना होगा, दोनों कानों के बीच का प्रतिरोध है 100 ओम, ठीक है। यदि हम बात करें दोनों हाथों के बीच का, ठीक है, दोनों हाथों के बीच का तो है आपका 400 से 600 ओम। ठीक है, याद रह जाएगा। चलिए इसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि फाइव एस प्रणाली आपसे पूछ लेगा कि इसमें से तीन चार दे देगा और एक गलत दे देगा, आपसे पूछेगा कि कौन सा गलत है। देखिए आपको पता होना चाहिए इसके अंदर ये जापानी है और ये इंग्लिश, आपको हिंदी इंग्लिश के अंदर पढ़ना है। Short, set in order, sign और स्टैंडर्डाइज और सस्टर्न। ठीक है, ये आपको क्रम वाइज याद रखना है, यानी कि पहले आप छटनी करोगे, उसके बाद में आप इनका क्रम परीक्षण करोगे या क्रम निर्धारण करोगे, देन उसके बाद में इनको चमकाओगे। जितने भी टूल्स हैं आपको उनको अच्छे से साफ सुथरे रखने हैं चमका के, उनका मानवीकरण करोगे यानी कि वो इस लायक हैं कि नहीं, और देन उसका कायम रखना, उनको जैसे है वैसे ही रखना। देन उसके बाद में एक है आपकी फाइव ई प्रणाली, दोनों पूछी जाती है आपसे, engineering control, education and training, employ employment और इफिशियंसी और इंफॉर्मेशन। ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है। देन इसके बाद में क्या है आपकी एक सिक्स एस प्रणाली जो कि सुरक्षा Safety के अंदर आती है। ठीक है, चलिए अब करते हैं इसके क्वेश्चन एंड आंसर। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, उष्मा संबंधी बीमारी अनुभव करने वाले व्यक्ति को निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करना चाहिए? तो कौन सा करना चाहिए? तरल पदार्थ पिला देना चाहिए? बिल्कुल नहीं। पीड़ित को गर्म रखना चाहिए, भाई पहले ही वो गर्म है उसको गर्म क्यों रखना, तो उसको गीले कपड़े पहनाने चाहिए। ठीक है, गर्म पानी में भी नहीं रखना चाहिए, नहीं तो वो उबल जाएगा। अगला है फ्रीजिंग करंट, मैंने अभी आपको बताया था ना फ्रीजिंग करंट के बारे में, उसी का सवाल आया हुआ है। धारा के मान में होने वाला वह वृद्धि जिसकी वजह से विद्युत झटके के संपर्क में आने वाले व्यक्ति की मांसपेशियों में संकोचन उत्पन्न होता है और उसे धारा स्रोत से अलग होने से रोकता है, इस फ्रीजिंग धारा की अनुमानित सीमा कितनी है? आपको पता है फ्रीजिंग करंट मैंने कितना बताया था, 10 से 40 मिली एम्पियर। अगला है, साथ साथ कल करते चल लेंगे, अग्नि ध्वनि संकेत प्रणाली का भाग क्या है, कि भाई ये आपकी किस किस चीज की आपको जरूरत है, किसमें जो आपकी सायरन होते हैं, फायर सायरन, उसके अंदर। तो देखिए इसके अंदर पहला लास्ट है धुआं उष्मा डिडक्टर, घंटियां, डीमेक पैनल, अलार्म पैनल और बैटरी आदि, ये आपके पास होने चाहिए।
निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बुनियादी सुरक्षा नियमों से एक है? ये आप कर लेना, कोई ज्यादा नहीं है। इसके अंदर क्या आएगा आपका कि आपको सावधानी रखनी चाहिए, ठीक है। अगला है अनिवार्य चिन्ह की पृष्ठभूमि बैकग्राउंड कैसी होनी चाहिए। मैंने आपको अभी बताया था कि अनिवार्य चिन्ह किस तरीके का होना चाहिए, नीले रंग का होना चाहिए, ठीक है। बताया था कि आपका सर्कल में होगा और एक नीला होगा और इसके ऊपर कोई भी आकृति हैंड की बनी होगी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फाइव एस प्रणाली का भाग नहीं है? डीएमआरसी 2020 आ गया आपका। देखिए कौन सा था, साइन भी था, शॉर्ट भी था, सस्टर्न भी था, यानी कि स्वैप नहीं था। सो स्वैप आपका राइट आंसर हो जाएगा और ये सारे क्या हो जाएंगे, गलत, यानी कि ये नहीं है पूछ रहा है ना, इसलिए ये, बाकी ये सारे सही है, ठीक है। अगला देखिए, प्राथमिक चिकित्सा में एसीबी का क्या दर्शाता है, ठीक है। इसके अंदर फुल फॉर्म होगी एयरवे ब्रीदिंग सर्कुलेशन, ठीक है। अगला हेलोन में से, हेलोन जो आपका अग्निशमन है, इनमें से कौन सी सामग्री में भरा जाता है, कौन सा भरा जाता है? आपका पहला ही ऑप्शन दे रखा है ब्रोमो क्लोरोडाइफ्लोरोमेथेन, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोधक पदार्थ कपास के टुकड़ों के रासायनिक उपचार से बनाया गया है? कौन सा बनाया गया है? रासायनिक विधि से बनाया गया कृत्रिम चमड़ा। अगला देखिए, धातुओं के उपकरणों में प्रेरित निम्न वोल्टेज किसकी वजह से धीमी विद्युतीय झटका या इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगता है? खालिस्तान का उपयोग करके रोका जा सकता है। यदि कोई मशीन है आपकी, कौन सी धात्विक मशीन जिसके अंदर इंडक्शन इफेक्ट के द्वारा कोई करंट आ रहा है, हम उसको किस तरीके से रोक सकते हैं? बॉडी को अर्थिंग करके। देखो कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे देखिए, विद्युत आग बुझाने के लिए किस अग्निशमन यंत्र का प्रयोग किया जा सकता है? कौन सा आपका हेलोन टाइप का, ठीक है। देन उसके बाद में निम्न में से कौन सा आईई नियम बिजली के झटके से पीड़ित लोगों को पुनर्जीवित बहाली को महत्व देता है? कौन सा देता है साथियों? कट आउट नियम चौवालीस आया हुआ क्वेश्चन है एएलपी के अंदर 2019 के अंदर। अगला है, मानवीय शरीर पर बिजली के झटके का प्रभाव निम्नलिखित पर निर्भर करता है। जयपुर मेट्रो के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, तो आपका लाइन वोल्टेज, देखिए धारा वोल्टेज के ऊपर डिपेंड करती है, लाइन वोल्टेज और धारा। भाई आदमी का जो प्रतिरोध है वो फिक्स है, तो उसके अंदर धारा का तो कोई मतलब नहीं है, यानी कि आपकी धारा वोल्टेज के ऊपर डिपेंड करेगी ना, तो लाइन वोल्टेज।
अगला है, निम्न में से कौन सी हानियां हैं जो किसी व्यक्ति को बिजली के झटके लगने से हो सकती हैं? कौन सी हो सकती हैं? आपका हृदय की गति भी रुक सकती है और मृत्यु भी हो सकती है। किसी विशेष अंग पर छाले या पर जाना या मांस का जल जाना, बिल्कुल सही है। श्वास में रुकावट आना या मूर्छित बेहोश होना, बिल्कुल सही है, यानी कि उपरोक्त सभी। आगे है आईएसओ का तात्पर्य। आईएसओ मतलब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला है आपका आग बुझाने की मशीन में कौन से रंग का बैंड कार्बन डाइऑक्साइड सामग्री को दर्शाता है? कौन सा दर्शाएगा? ब्लैक। मैंने बताया था कि आपका हेलोन टाइप का जो भी है वो सारे किसमें आएंगे? आपके ब्लैक कलर में। ठीक है, अगला हेलोन या सीटीसी प्रकार के अग्निशमन यंत्र का खालिस्तान का बुझाने के लिए प्रयोग किया जाता है। कौन सा आपकी बिजली से लगी आग बुझाने के लिए प्रयोग किया जाता है? वर्कशॉप में भारी सामान उठाते समय अधिकतम भार होना चाहिए, सीधा सीधा भारी पैरों पर होना चाहिए आपका। चलिए अगला देखते हैं, अगर कमर पे रहेगा तो कमर में झटका लगने का खतरा रहता है। बहिस्राव उपचार प्लांट में अम्ल अवशिष्ट को खालिस्तान में मिलाने पर निष्क्रिय किया जाता है। आपको पता है कि इसका पीएच मान सात पे क्या होगा? न्यूट्रल होगा। आगे जितने रहेंगे वो क्या रहेंगे? आपके क्षारीय रहेंगे, और इधर कौन सा रहेगा? अम्ल। यदि अम्ल को न्यूट्रलाइज करना है तो उसके अंदर क्षार मिलाना पड़ेगा आपको। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। विद्युत धारा घटना के लिए कौन सा भाग जिम्मेदार है? आपका आवेश जो है आपका, वो आपका जिम्मेदार रहने वाला है। ठीक है, विद्युत झटके के पश्चात कृत्रिम श्वास क्रिया की निम्न में से किस विधि में रोगों को छाती के बल या जमीन पर लिटाया जाता है? छाती के बल यानी कि आपके पीठ के ऊपर यदि छाले हैं तो आपको कौन सी विधि देंगे? सेफर विधि। और यदि आपकी पीठ, सॉरी क्या कह रहा है, छाती पर है तो आपको किस पे सीधा लिटाएंगे, यानी कि पीठ के बल, सॉरी पीठ के बल यदि लिटाना है तो सिल्वेटर होगा, लेकिन यदि छाती के ऊपर आपके फाले हो रखे हैं तो आपको पीठ के बल लिटाया जाएगा। ठीक है, अगर आपको मोदा लिटा दिया जाए तो सेफर विधि हो जाएगी। ठीक है, अगला है बिना क्षति के मनुष्य कितनी अधिकतम धारा सहन कर सकता है? कितनी कर सकता है? वैसे 10 एम्पियर तक अगर कम हो जाए तो, नहीं तो आपका 15 मिली एम्पियर। ठीक है, धारा का वह मान जिससे मनुष्य के शरीर पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, एक मिली एम्पियर से कम धारा पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। विद्युत केबलों या उपकरणों में आग बुझाने के लिए किस प्रकार के अग्नि संबंधी यंत्र? देखिए साथियों, ये सारे जो क्वेश्चन है वो आए हुए हैं और आपने देखा होगा कितने सारे क्वेश्चन हैं जो आए हुए हैं, वो सारे कौन से से हैं? Safety एंड सुरक्षा, जो हम पढ़ते ही नहीं है, तो पढ़ना चाहिए कि नहीं? चलिए अपने दोस्तों को शेयर करो अगर पढ़ना चाहिए तो। विद्युत केबलों या उपकरणों में आग बुझाने के लिए किस प्रकार के अग्निशमन यंत्र का प्रयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। सोना, चांदी, कॉपर, एल्यूमिनियम में लगी आग कौन से टाइप की होगी? ठोस, द्रव, गैस और विस्फोटक। कौन सी? क्लास डी, ठीक है। आगे चलिए, विद्युत उपकरणों के साथ काम करने करते समय निम्न में से कौन सी सीढ़ी सबसे सुरक्षित है? देखिए साथियों, वैसे अगर हम देखें तो विद्युत उपकरणों के लिए लकड़ी की सीढ़ी उपलब्ध अच्छी मानी जाती है जो है, लेकिन इसके अंदर क्या कहा गया है कि फाइबर ग्लास भी दिया गया है। फाइबर ग्लास की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ लकड़ी से ज्यादा होती है, तो हम क्या मानेंगे, इसको सही मानेंगे, लकड़ी को नहीं मानेंगे, ठीक है। सूचना चिन्ह का परिदर्श रंग होना चाहिए। आपका क्या कह रहा है कि जो सूचनात्मक चिन्ह है उसका पृष्ठभूमि कलर पूछा गया है, तो कैसा होना चाहिए? हरे रंग का। सूचनात्मक चिन्ह की पृष्ठभूमि खालिस्तान रंग की एवं आकार होना चाहिए, हरे रंग का वर्गाकार होता है, ग्रुप सी, ठीक है। ये आपका वही है कि सुरक्षा प्रोग्राम, सुरक्षा से संबंधित जितने हैं वो कौन से होंगे, फाइव एस अगर होगा तो आपका, और Safety क्या होगा तो सिक्स एस हो जाएगा, ठीक है, जो भी होगा। अगला है, किसी दुर्घटना के अप्रत्यक्ष लागत क्या होती है? इसकी अप्रत्यक्ष लागत क्या दिया गया है कि भुगतान की गई क्षतिपूर्ति घायल के अनुपादित समय की लागत। अब आप एक चीज देखना, आप जितना समय लगाओगे लगाओगे उतना ही उस इंसान को नुकसान होने वाला है, यानी कि आपकी समय की जो इसके अंदर आपका वो माना गया है क्या कीमत, वो बहुत बहुमूल्य मानी गई है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, कार्डियोपल्मोनरी रेस्पिरेशन का पहला चरण क्या होना चाहिए? आपकी छाती पर जोर से दबाना, मुंह खोलना, मुंह पर पानी छिड़कना या श्वास। तो सबसे पहले आप उसका मुंह खोलोगे, ठीक है।
बहुत कम क्षति वाली दुर्घटना को खालिस्तान क्या कहा जाता है? नगण्य कहा जाता है। मरने के जोखिम के साथ सिर पर चोट लगने वाले पीड़ित का सुनहरा समय, भाई सिर पे चोट लग गई तो कम से कम समय, अब कम से कम इसमें 100 मिनट है, 150 है और 200 है और 60 मिनट है, पहले 60 मिनट हो, ठीक है। बिना किसी क्षति के ये क्वेश्चन हो गया साथियों, दोबारा से क्वेश्चन आया हुआ है। चलिए अगला देखिए, यदि खालिस्तान धारा शरीर के प्रवाहित हो जाए तो ये तो हो चुके सारे क्वेश्चन। बिजली का काम करते समय निम्न में से किसका पालन नहीं किया जाता? किसका नहीं किया जाता? और देख लेते हैं थोड़ा सा किसको। प्रमुख आपूर्ति बंद करना बिल्कुल करनी चाहिए, गीले हाथ से काम करना बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। आपको क्या कह रहा है कि अछूता उपकरण का उपयोग करें, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और सक्रिय बिजली रहने वाले उपकरणों की मरम्मत कभी भी ना करें, ठीक है। अब ये भी गलत है, यानी कि आपका प्रमुख आपूर्ति बंद करना। लेकिन साथियों ये क्या कह रहा है कि बिजली काम करते समय निम्न में से किसका पालन नहीं किया जाता, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसके। अगला है, विद्युत यंत्रों में यह सुनिश्चित करने के लिए प्रयुक्त आवरण को क्या कहा जाता है कि लोग गलती से इसे विद्युत में भागों को संपर्क में न आए। आपके पास में क्या है, कवरिंग है, लेबलिंग है, ग्राउंडिंग है और गार्डिंग है। भाई विद्युत यंत्र जो हैं उनके अंदर आपको प्रयुक्त आवरण पूछा है, तो आवरण के लिए आपको कवरिंग ही आएगा, ठीक है। लेबलिंग आपका लेबल हो गया, गार्डिंग ऊपर ओवरहेड लाइनों के अंदर हो गया, ये सब है। ग्राउंडिंग ग्राउंडिंग अलग चीज होती है। खाली मनुष्य के विद्युत प्रघातों विद्युत धाराओं का अधिक अनुरक्षित है। जो फ्रीक्वेंसी पूछी गई है तो आपके अंदर जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी होगी आपकी 10 किलो हर्ट्ज जो इसके अंदर माना गया है। और ये क्या कह रहा है कि प्रघातों पर अधिक सुभेद है तो 25 हर्ट्ज होगा साथी, कौन सी 25 हर्ट्ज, ठीक है। क्या प्रभाव होता है यदि व्यक्ति को 20 मिली एम्पियर धारा का प्रघात लगता है? यदि 20 मिली एम्पियर का है तो वो क्या हो जाएगा, आपका दर्दनाक प्रघात होगा, ठीक है। अचेत हो सकता है लेकिन 20 मिली एम्पियर से अधिक अगर है तो, लेकिन ये क्या कह रहा है 20, तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही माना गया है, ठीक है।
अब क्या कह रहा है, कंबल, बालू इत्यादि का प्रयोग करके ऑक्सीजन की आपूर्ति रोक कर आग बुझाने की प्रक्रिया खालिस्तान कहलाती है, स्मूथरिंग कहलाती है। ठीक है, चलिए, निम्न में से कौन सा कार्य स्थल का सुरक्षित भाव है, भाग है, कौन सा है आपका? असावधानी, तनाव, विचलन या कलर कोड। तो ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, कलर कोड। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। ये आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये साइन काफी बार पूछे गए हैं साथियों, तो इनके आप अच्छे से देखना। निम्न में से कौन सा विस्फोट के जोखिम को सही निरूपण है? ऑप्शन नंबर सी, आग, नेटवर्क और रेडिएशन। ठीक है, अगला देखिए, निम्न में से दर्शाने वाली ये कौन सा है? लेजर बीम रेडिएशन। ठीक है, ये साइन किसका है? Laser beam radiation. ये चित्र किसका है? आपको आपको टोजिक हैजर्ड, यानी कि आपका विषाक्त या विषैला जो खतरा है वो। ये वाला डायग्राम क्वेश्चन पढ़ने से क्या सीधा सीधा अपन देख लेते हैं, तो कौन सा है आपका? विद्युत झटके का खतरा है। ठीक है, आगे चलो। आगे क्या बोल रहा है आपका कि प्रतीक से संबंधित है। ये वाला चिन्ह आपका मैंने अभी बताया था, आपका चेतावनी देता है, कौन सा? त्रिभुजाकार। ये डायग्राम किसको दर्शाता है आपके कि बिजली के घेरों को स्पर्श करें और बिजली के घेरे से दूर रहें, तो कौन सा हो जाएगा? बिजली के घेरे से दूर रहें। ठीक है, अगला है स्कूल। ये जो बच्चे का सिंबल है वो किसी भी स्कूल के सामने आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। देखो ये आ गया ना, उपरोक्त छवि को दर्शाइए, किसको? रेडिएशन का खतरा। ठीक है, ये पैदल पाथ का, इसके बाद में आपके दस्तानों का हो गया। ये कौन सा हो गया आपको? बिजली के तार न छेड़े, बिजली खतरे वाली चीजों को न छुएं, विद्युत खतरों वाली चीजों को ना छुएं। ठीक है साथियों, ये कुछ क्वेश्चंस थे, आपको मैंने इसके बारे में पूरा समझा दिया है। अगर आपको बुक्स में से भी पढ़ना है तो ये चीजें कौन सी आपको सुरक्षा सावधानियों में आग कितने टाइप की होती है, उनको बुझाने के जितने भी सिलेंडर हैं उन सबको, तीसरा इनके सिंबल्स आप जितने हैं चार टाइप के चारों पढ़ लेना, आपका एक भी गलत नहीं होगा। तीसरा आपको श्वसन क्रिया जो है आपकी सेफर विधि, सेल्वेटर विधि, मुंह से म्यू विधि, ये तीन आप याद कर लेना, इसके बाहर से आपको कुछ नहीं जाने वाला है। तो साथियों मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।